है वरीवन मैं महैं पांडे आप लोग अपने यूटूब चैनल में बहुत-बहुत स्वागत करता हूं और मैं आसा करता हूं कि आप लोग सुस्त होंगे मस्त होंगे जैसा कि मैं आप लोगों को बता दू मेरा यूटूब चैनल के सी आई टैले स्पेसिलिस जूचल राइस पर कई टाइप के computer courses available हैं जहां से आप जा करके free में computer की पढ़ाई कर सकते हैं उसी क्रम में मैं आज जो क्लास ले करके आया हूँ विकाउज मेरा practical classes में आस थर्डे की क्लास है लास्ट क्लास में मैंने आपको फर्स डे स्टेप वीडियो को देखें जिससे आपको complete knowledge हो जाएगा और आप जीरो लेवल से computer की पढ़ाई कर पाएंगे तो आज का जो मेरा topic है notepad पिछली classes में मैंने आप लोगों को बताया कि हम computer को on कैसे करते हैं computer में part of window क्या होता है icons क्या है desktop क्या होता taskbar क्या होता desktop को हम कैसे change करते है file folders क्या है उसको हम कैसे विवस्तित करते है storage वगरा हम कैसे maintain करते है हम icons को hidden कैसे करते है it means basic का जो computer handling में starting में जो work होता हूँ मैंने पिछली classes में बताया तो अगर आप यह class देख रहे तो इससे पहले अगर आपने पिछली classes नहीं देखी हुई है तो उसको जा करके आप step by step देख लेंगे तो आपको complete knowledge हो पाएगा और यह classes आपको आसानी से समझ में आएगी तो हम आज देखते हैं notepad notepad ही क्यों because यदि आप computer में नए है यदि आप beginners है अगर आप computer में zero level से पढ़ना चाहते हैं तो windows के अंतरगत जो सबसे basic application होता है जिसे हम notepad कहते हैं हम लोग notepad सबसे पहले पढ़ाते हैं because उसमें आप keyboard की complete handling कर पाते हैं notepad जो एक text document window है जिस इसे हम text editor भी कहते हैं और इसका file extension dot txt होता है तो सबसे पहले हम देख लेते हैं notepad को open कैसे करते हैं हम start पर click करते हैं मैंने जबकि पिछली वीडियो में आपको open करना बताया हुआ है यदि आप पिछली वीडियो नहीं देखे हैं तो वहाँ जाकर कि आप देख सकते हैं य जहां से हम scroll bar से elevator को elevate करके नीचे आ जाएंगे जहां पर हमारा notepad का exact location होता है जिसे हम windows accessories बोलते हैं यदि आप पुराने versions यूज़ कर रहे हैं तो all programs के अंतरगत आपको accessories option मिलेगा जहां से जाकरके आप notepad को open कर सकते हैं तो यहां पर हम click करते हैं और यहां आप देख पा notepad के window आपके सामने represent है अगर हम इसको maximize करना चाते हैं तो यहां पर हम maximize पर click कर देंगे और notepad आपके complete desktop पर पूरे open होकर के आ जाएगा अब हम क्या करते हैं यहां से चाहे तो minimize कर ले minimize करने के बाद आपकी task bar पर आपका application आ जाता है यहां हम click करते हैं तो आपके सामने present हो button को press करते हैं pop up open होता है और हम नीचे just आ जाते हैं windows accessories पर आएंगे because जो notepad का exact location होता है वो windows accessories होता है या accessories होता है तो accessories पर हम आ जाएंगे यहां से और यहां पर आ करके हम enter प्रेस करेंगे enter प्रेस करने के बाद हम down arrow keys से निचे आएंगे और notepad पर select करके enter कर देंगे आपक के साथ space बार प्रेस करेंगे और यहां पर maximize पर click कर देंगे window maximize होकर के आ गया है आप देख पा रहा है notepad की window पर है complete controlling मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया है control menu box हा use करके हम कैसे अपने application को control कर सकते हैं तो अब हम देखते है notepad के बारे में तो थोड़ा सा notepad के बार file extension है क्या किसी भी application को जब हम save करते हैं तो computer उसका extension लगाता है it means save as type जो आपका file save होता है उसका प्रकार क्या है आप देख पा रहे है notepad का दूसरा नाम है text document and file extension है आपका .txt तो अब हम देख लेते हैं part of window notepad को हमने बल आपको बताया हुआ है कि हम classroom के तरीके से basic इकदम beginners zero level से पढ़ाएंगे आपको तो सबसे पहले हमने जाना कि notepad का दूसरा नाम क्या है जिसे text document बलते हैं इसका extension क्या होता .txt कहते हैं इसे लोग text editor के नाम से भी जानते हैं तो अब हम चलते हैं part of window जो window हमारे सामने open होकर गया है it means notepad का application आपके सामने आया है तो इसके window के part को हम जान लेंगे किस किसे ह हम क्या बोलते हैं थोड़ा zoom कर दे रहें इसमें आप देख पा रहे हैं उपर corner पर आप देखें यहां आपको एक icon दिख रहा है यहां लिखा हुआ untitled notepad और अगर आप right में आते हैं right में आप देखेंगे यहां minimize का symbol है यहां maximize है जो maximize करते हैं तो यहां पर restore का symbol आता अग होता है left corner control menu box it means control menu box यह होता है जो आपको icon दिख रहा है इसे हम control menu box कहते हैं अगर हम alt space बार यहां प्रेस करें तो control menu box का एक drop down list आ जाता जहां से अपने window पर हम controlling कर सकते हैं तो कहने का मतलब notepad में title वार को पहचानने का तरीका या किसी भी application में title वार को पहचानने का तरीक क्या होता है left corner control menu box document name and right corner control tools यह जहां available होते हैं उसे हम title बार कहते हैं title मतलब होता है सीरसक बार मिन्स होता है पट्टी वह पट्टी जहां पर सीरसक प्रजेंट होता है वह पट्टी का जहां पर किसी application का सीरसक प्रजेंट होता है उपस्तित होता है उसे हम title बार कहते हैं और टाइटल बार का जो डिफाल्ट पोजिशन होता है एप्लिकेशन के टॉप पोजिशन में होता है तो आप देख पा रहे हैं ये उपर की पट्टी आपकी क्या है टाइटल बार इसे हम टाइटल बार बोलते हैं जस नीचे आप देखेंगे यह है आपका मैनू बार किसी एप्लिकेशन में जो फीचर होते हैं complete वो मैनू बार के द्वारा हम उसको operate करते हैं menu options के माद्धिम से हम उस window में होने वाले वो सारे कारे कर सकते हैं जिसके लिए वो window यूज किया जाता या उपयोगी होता है तो menu बार में आप देखें starting में file है और last में help है हम इसको फिर से zoom करके दिखाते हैं आपको आप देखें यह menu बार है जहां file edit format view and help यह menu options है आपके command हो जाएगा notepad की window पर आपको command हो जाएगा हम आपको basic से पढ़ा रहे हैं zero level से पढ़ा रहे हैं तो हम notepad जबकि 15-20 minutes में खतम किया जा सकता है पढ़ा करके बट इसको मैं deeply पढ़ा रहा हूँ तो आज की class में मैं आपको notepad के part of window तता file के बारे में मैं बताऊँगा next video में मैं it means notepad का जो part 2 आएगा मेरा उसमें मैं complete notepad edit से लेकर के last तक आपको notepad का knowledge provide करूँगा और दो classes में मैं आपका notepad finish करूँगा तो आप देखें सबसे उपर title bar हो गया just menu bar menu bar में menu option से हमें पढ़ने होते हैं फिर हमें complete knowledge हो जाता है notepad के बारे में या जिस भी application का हमने complete menu पढ़ लिया फिर उसके बारे में हमें complete knowledge हो जाता है हम इसको जूम हटा देते हैं या से इसको हम छोटा कर देते हैं अब हम देख पा रहे हैं यह हो गया title bar यह menu bar हो गया menu bar के नीचे पूरा आपको एक page दिख रहा है जिसमें मैं आपको अपने mouse pointer से indicate कर रहा हूं इसे हम बोलते हैं work area work area मतलब होता कारे छेत्र जहां पर हम कारे करते हैं जब हम notepad को open करते हैं तो default तरीके से आप देख पा रहे हैं जो आपका यह blink कर रहा है जिसे हम insertion point या blinking point कहते हैं आप यह move करके मैं दिखा रहा हम आपको यह जो आपका यह insertion point या इसको blinking point कहते हैं और इसका exact position laptop corner page के laptop corner पर होता है वो यह बोई indicator है जहां से आप ल insertion point होता है और आप right side में आ जाएंगे तो आपको एक पटी दिख रही है अभी बहुत highlight नहीं है विकाज अभी आपके work area पर कोई भी text नहीं है इस पटीका को हम क्या बोलते हैं scroll bar हम इसको भी आपको वड़ा करके दिखा देते हैं यह जो पटी आपके सामने side में दिख रह जाता है तो इसके अंदर एक elevator आ जाता है जो अपने हम mouse के scroll button से या mouse pointer को ले जा करके उस पर click करके हम drag करके elevator को elevate करके text hidden text को हम देख सकते हैं सेम इसी तरीके से आपको एक horizontal scroll bar available मिलता है या नीचे जब आपके text left right में hidden हो जाते हैं मतलब window के right में hidden हो जाता है या left में hidden हो जाता है left में hidden कब होता है जब हमारा right में छिपने लगता है तो text move कर जाता है इधर उदर तो हम scroll bar के माध्धिम से उसमे elevator आ जाएगा horizontal scroll bar में और उस horizontal scroll bar के माध्धिम से हम उसको move करके देख पाएंगे और उसके नीचे एक पट्टी आपको यह दिक रहे है जैसे हम status bar बोलते हैं जहाँ पर आपको ln1 call 1 लिखा हुआ है इसका मतलब क्या होता है किस line और किस character पर हम है वो यहाँ आपको show करता रहता है तो यह जो पट्टी का है नीचे आपकी इसको हम status bar कहते हैं आपका status highlight करता है कि आपका जो insertion point है किस location में है और सबसे नीचे एक पट्टी होती जिसे हम task bar कहते हैं तो यह हो गया इसका part of window हम हम आजाते हैं file पर आप देख पा रहे हैं file में यह options है new new window open save save as page setup print exit आप देखें इसके side में भी कुछ options लिखे हैं जैसे control plus n यह keyboard shortcuts है जो काम हम click करके कर सकते हैं वही काम हम keyboard से control n प्रस करके कर सकते हैं control shift n करके कर सकते हैं control o करके सकते हैं कहने का मतलब यह दि new करना है तो control n new window लाना है control shift plus n open करना है तो control o save करना है control s save as करना है control shift plus s paste setup का यहां कोई shortcut नहीं available है print करेंगे control p exit करेंगे तो यह close हो जाएगा exit के लिए हम अल्टपलस f4 भी use करते हैं तो अब हम एक एक को आसानी से समझेंगे आप ध्यान देंगे file menu menu बार में file menu पर हमने जब click किया तो हमारे सामने एक drop down list आई जिसमें आपके menu option है तो आप यह ध file के साथ हम अगर बोलेंगे तो समझने में ज़्यादा आसानी होगी मतलब file file को new करना मतलब नई file लाना file new window एक नई window की file हम लाना चाते हैं मतलब window ही नई लाना चाते हैं तो हम यहां से आ सकते हैं हम अपनी recent 파il ओं को खोलना चाते हैं जो saved file ऑसे open करना चाते हैं तो हम open से जाते हैं हम अपनी फाइलों को जो हमने कुछ matter लिखा हुआ है कुछ बाच भीtime करा हुआ है उसको हमें save करना अपनी sólo filter करते हैं जो हम दोबारा सेफ करना चाहते हैं फाइल नेम वगरा आ करके कर लेते हैं और बनी वही फाइल को जिसको हमने set up किया जिसका उसे हमें print करना है तो print का हम इस्तमाल करते हैं हमें बाहर जाना है एक्लिकेशन से तो हम exit का यूज करते हैं तो हम एक एक करके समझते हैं इसको आप देखें new अभी हम new करेंगे तो आपको कुछ मालूम नहीं चलेगा हम यहाँ पर आ करके कुछ लिख लेते हैं आप जानते हैं मेरा यूटूब चैनल है KCI Tally Specialist हमने कुछ लिख दिया यहाँ पर और हम चाहते हैं कि इस फाइल को हम नई फाइल लेकर करके आ यहाँ पर और फाइल को हमने सेब नहीं किया to save changes to untitled क्या आप सुरक्षित करना चाते हैं अपनी untitled को जिसमें आपने कोई title नहीं डाला हुआ है और आपने इसमें matter लिखा हुआ है अपना कुछ भी उसको क्या आप सुरक्षित करना चाते हैं भविसमें देखने के लिए तो यदि आप करना चाते हैं तो आप save पर click करेंगे यदि नहीं करना इसको बंद करना है तो don't save करेंगे और अगर इस पर काम करना है तो आप cancel करेंगे तो हम यहाँ पर क्या करते हैं don't save because हमने new file लेनी है तो हम यहाँ से don't save कर देंगे और हमारी नई file आ जाएगी कहने का मतलब यदि हम file menu में जाएं अगर हमें नई file की जरूरत है अगर हम किसी file पर काम कर रहे हैं अगर वो file हम हटा करके नई file लाना चाते हैं तो हम new file पर click करते हैं या हमारी कोई saved file हमने open करी हुई है उसको हम हटा करके एक नई file लेना चाते हैं तो हम new करते हैं इसी तरीके से अधि हमें एक नई window चाहिए होती है तो हम new window पर click करते हैं और हमारे सामने एक नई window प्रदर्शित हो जाती है नोटपैड की और हम यहाँ भी काम कर सकते हैं तो save हम उसी window की तरह से यहाँ पर भी matter लिख सकते हैं वो ही सारा काम कर सकते हैं यहाँ file में जाकर के हम save या new window करना चाते हैं तो हम new कर सकते हैं इसके अंतरगत भी हमें new window लेना है तो हम उस सारा काम कर सकते हैं मतलब की same उसी तरीके से एक window हम यहाँ प्रदर्शित कर सकते हैं यदि हम करना चाते हैं हम new window लेना चाते हैं तो यहां से इसको close करते हैं और हम फिर back आजाते हैं जैसा कि अभी मैंने आपको बताया कि यदि हम नई file लेना चाते हैं और हमारी file saved नहीं है जिस पर हम काम कर रहे हैं तो इस तरह का एक alert आएगा जहां से हमको अगर open नई file लेना है तो हम don't save करते हैं तो मेरा जो window आया था new window वो इसके अंतरगत window अया थ हूँ हथ अपका अब हम चलते हैं लेत देखते आपने से नई फाइल ला सकते हैं new window से टक्रीयू करते हैं नई विंदो ना सकते हैं एसी window के इंतर गर आफेगी यहां से आफ फाइल लेंगے कोई भी फाइल आप यहां से open कर सकते हैं जैसे यहाँ केजिए काइल करके फाइल है और इसपर हम open करते हैं इसको तो आफेड़ा करते हैं तो आप सामने मेरी फाइल दिर पहले आपको बताया कि यह दि फाइल सेब्ड है तब हम new करना चाहेंगे तो कोई भी alert नहीं आएगा directly वह फाइल हट जाएगी चुकि वह पहले से सेब्ड है वह इसमें उसको हमें प्राप्त करना तो उसके लिए हमें कोई भी message यह alert नहीं आएगा क्योंकि वह मेरी saved file है और हमारी file नई file open होकर क्या जाएगी हम यहाँ चलते हैं open पर फिर से आपको एक बार करके दिखाते हैं open पर जाएंगे आप देख रहे हैं जिस application से हम open करते हैं default तरीके से वही file name और एक्शन सन्स हो करता है क्यों ऐसा है क्योंकि उसी application की file हमें लेना है तो उससे related यदि file हैं तो आपको यहाँ पर मिल जाती है तो हम यहाँ से open करके ले लेंगे file को पर हम double click कर देंगे तो भी open हो जाएगी नहीं तो हम select कर लें और open पर जाएं तो हमारा open होकर के आ जाएगा हम यहीं double click करके दिखाते हैं आपको file open होकर के आ गई तो आपने देखा file में new स से क्या होता है नई फाइल आती है नूव विंडोस एक नई विंडो आ जाती है ओपें से जो मैंने पहले फाइल सेब कर रखी है उसको हम यहां से प्रेजेंट कर सकते हैं अब हम देखते हैं सेब लेकिन सेब को देखने से पहले हम अपनी इस फाइल को बंद करेंगे सेब करेंगे सेब करने का मतलब क्या है फाइल को अपने सुरक्षित कर लेना अपनी फाइल को भविस में प्राप्त करना चाते हैं अगले दिन हम उसके आगे और कुछ लिखना चाते हैं तो उस फाइल को हम सेब करके रख लेते हैं जिससे वो फाइल हमें भविस में प्रा का होता है आपका मेन विंडो और गृत को ऊचाहें तो इस कैप की से हम फटा शकते हैं बट अप्लिकेशन को के हम अचा नहीं सकते हैं आप देख पारे मैं इसके प्रेस कर रहा हूं और यह हमारा notepad का application नहीं हट रहा है because यह application window है और document window आपका escape की से हट जाता है तो हम क्या करते हैं फिर से हम यहां से save पर जाते हैं और click करते हैं आपके सामने dialogue open होकर क्या आगया save as का dialogue आगया आप ध्यान देंगे यहां लिखा हुआ है file name मतलब हमें file जिस नाम से save करनी है वो नाम यहां होना चाहिए और यह है save as type मैंने भी थोड़ी दर पहले आपको बताया कि notepad का file name और extension तो जिस application के अंदर हम file को save कर रहे होते हैं default तरीके से save as type में उसका file name और extension so हो जाता है जो computer automatic उसको ले आता है फिर हम file save करते हैं तो इसी type में आपकी file save हो जाती है आप देखें अगर हम destination change करके file को save करना चाहते हैं तो हम किसी भी destination में जा करके file को save कर सकते हैं हम चाहते हैं अपने folder के अंतरगत file को save करें तो हम क्या करते हैं हमने desktop पर आपको folder create करना बताया हुआ था हम यहां से जा करके एक नया फोल्डर क्रियेट करके फिर उसके अंतरगत आपको फाइल को सेफ करके दिखाते हैं यहां क्लिक करेंगे एक न्यू फोल्डर का ओप्शन आपके वर के रिया में आ जाएगा यहां पर आप डाल देंगे के सी आई केसी आई टैली करके मैंने एक फोल्डर बना लिया हम इस फोल्डर पर डबल क्रिक कर देंगे तो यह फोल्डर ओपेन होकर क्या आ जाएगा आप देख पा रहे हैं लोकल डिस्क ए के अंतरगत केसी आई टैली नाम का एक फोल्डर है जहां पर हम फाइल नेम देते है यूटूब चैनल मैंने एक फाइल नेम दे दिया यूटूब चैनल अब हम क्या करते हैं यहां सेब पर क्लिक कर देते हैं तो हमारी फाइल यूटूब चैनल जहां अंटाइटिल्ड आपको दिख रहा है यहां यूटूब चैनल नाम से फाइल सेब हो पर क्या गई इट मिन्स से जा करके अपनी फाइल को में फाइल नेम दे करके सुरक्षित कर सकते हैं यदि हम यहाँ पर नू करें तो यह हमारा विंडो नई विंडो आ जाएगी और फिर अपनी रिसेंट्स फाइल को में खोलना चाहते हैं तो ओपेन पर जाएगे और यह अगर हम चाहते हैं कि इसमें हम और कुछ बढ़ाएं जैसे मैंने लिख दिया माई इंस्टिटीूशन नेम इस कीरती कम्प्यूटर इंस्टिटूट हमने कुछ इसमें matter बढ़ा दिया अब हम चाहते हैं कि ये file हम किसी other name से save करें और हमें चाहते हैं कि जो मेरी YouTube channel नाम से file है उसमें ये matter add ना हो हम क्या करेंगे directly हम save as पर जाएंगे और file name दे करके दूसरे नाम से इस file को save कर देंगे और अगर हम ये matter इसके साथ add करना चाहते हैं तो हम save पर click कर दें या control के साथ yes प्रेस कर दें तो ये matter इसमें add हो जाएगा बढ़ मैं भी control as या save पर click नहीं कर रहा हूं मैं आपको अलग-अलग करके दिखा रहा हूं save as पर हम click करेंगे और यहां हम एक दूसरा file name डालेंगे मैंने डाल दिया KCI किर्थी computer institute तो यहां पर हम KCI नाम से file को save कर दे रहे हैं अब हम क्या करते हैं यहां से हम फिर से new करते हैं अब हम आपको open करके वो दोनों file दिखाते हैं जो हमने दो नाम से save की है एक KCI और एक YouTube channel यह मेरी पहली file थी जो मैंने भी save किया था और यह मैंने भी currently save किया हुआ है इस पर हम double click करते हैं आप देख पा रहे हैं my YouTube channel is KCI Tally Specialist by Mahindra Pandey my institution name is किर्थी computer institute यह लिख करके आ रहा है because इसको मैंने भी save आइस करके file को सुरक्षित किया है हम चलते हैं दूसरी file open करके अपनी देखते हैं इसको हम new कर देते हैं यहां से चलते हैं open और open पर जाकरके हम YouTube channel वाली file open करते हैं आप देख पा रहे हैं कि यहां पर आपका my institution name is किर्थी computer institute नहीं आया ऐसा क्यों हुआ मैंने भी थोड़ी देर पहले आपको बताया कि यदि हम save कर दिये होते वहीं save पर click कर देते तो dialogue नहीं आता वो matter उसमें add हो जाता लेकिन हमने उसको ना करके हमने directly save as करके एक नई file name दे करके उस file को सुरक्षित कर दिया तो दोनों में different matter थोड़ा सा change हो गया तो इस तरह से अपनी file को हम save और save as कर सकते हैं यदि ये matter हम print करना चाते हैं तो हम page की setting करते हैं page की setting करना जरूरी इसलिए होता है कि हम अपने matter को अपने page में एक उचित अस्थान पर print करना चाते हैं तो उसके लिए page setup करना होता जहां से हम margin अपने page को page की size margin ये सारी चीज़े हम select करते हैं हम page setup पर click करते हैं आप देख पा रहे हैं page setup का dialogue box हमारे सामने present है इसमें आप देख रहे हैं paper paper में size लिखा हुआ है A4 size A4 size जो होता है उसमें उसकी width होती है 8.27 inches and height होता है 11.69 inches अलग-अलग type के pages यहां available है आप कोई भी page चूज कर सकते हैं तो A4 size हम यहां default तरीके से चुन लेते हैं source में आपके printer को show करता है बट यहां भी printer नहीं लगा हुआ है तो एक printer का driver है मतलब जो default driver printer and faxes में select है वहीं यहां पर दिखा रहा है यहां पर orientation होता है orientation मतलब आपके page का view जैसे अभी आप देख पा रहे हैं इसमें आपका जो है टाल दिख रहा है मतलब height ज़ादा है और width कम है इस size इस तरीके के page को हम portrait बोलते हैं यह portrait orientation होता है and escape orientation में हैं तरीके से और यहां आप देख पा रहे है margin inches में इस हो कर रहा है left margin 0.5 मतलब आधा inch है इसको हम कर लेते हैं 0.75 और right में margin आप देख पा रहे है margin यहां side में आपको यह preview में दिखा रहा है यहां भी हम कर लेते हैं 0.75 तो same margin हो गया left right का top की margin हम 1 कर देते हैं और bottom की margin हम 1.2 कर देते हैं आप देख पा रहे हैं इस तरह से हम यह बेवस्थित कर लिया हमने इस तरह से आपको यहां क्यों बताया हम कुछ भी यहां लिख सकते हैं कुछ भी कर सकते हैं header में हमने डाल दिया KCI header होता है यह जो top area होता है page का उस जो margin होती है आपकी उस area को हम header बोलते हैं जबकि page में जो आपका top area जो top margin आप दिये होते हैं उसमें header के लिए भी margin set होती है बट यह बहुत ही basic application है तो इसमें वो setup नहीं होता directly हम यहां save कर लिए और footer में हमने page 1 कर दिया हम चाहें तो यहां पर लिख दें page 1 page 1 और हम यहां से इसको ok कर ले तो मेरा page setup हो गया हम इसको छोटा कर लेते हैं थोड़ा सा हम यहां चलते हैं और अब हम print करना चाहते हैं page setup आपने देखा print हम चाहें control p करें मैंने भी आपको बताया था कि source में default रे लिखावा है यह जो send to one note जब ms office installed कर लिया जाता है तो आपका एक one note microsoft one note application आता है जो printing के लिए especially होता है जिस printer का driver automatic आ जाता है तो वही driver यहां पर selected है इसलिए हमारा page setup और आ रहा है हम क्या करते हैं आप देखें यहां status सो कर रहा है ready हमें file print करना है preference वगरा में जा करके हम setting को देख सकते हैं यहां से printer को find कर सकते हैं अगर हमारे पास कई सारे printer लगे हुए हैं तो हम वहां से जा करके change कर सकते printer को preference में हम जाए तो हम यहां से आपको page का पूरा layout दिखा सकते हैं जो अभी मैंने आपको बताया कि जो page size A4 size होता है वो उसकी width 8.27 होती है और उसकी height 11.26 होती है आप देखें orientation portrait में tall wise height wise होता है और landscape में width wise होता है कहने का मतलब जो width अभी तक आपने देखा जो height में size दे रहा था वो width में आ गया और जो width में दे रहा था वो height में आ गया because हम landscape में है मैंने आपसे भी बताया कि landscape में width ज़्यादा होती है और height कम हो जाती है अगर हम portrait करते हैं तो height ज़्यादा होती है और width कम हो जाती है इस तरह से हम यहाँ इसको check कर सकते हैं हम यहाँ से okay करके आ जाएंगे हमें जितनी copies लेनी यहाँ पर हम click करके copies बदल सकते हैं और यहाँ पर अगर हम all करते हैं तो जितने भी pages होंगे step by print हो जाएंगे step by step और अगर हम हमारे पास ज्यादा pages हैं तो हम यहाँ से page एक से दो दो से तीन जैसे भी हमको निकालना है उस तरह से setup करके हम निकालते हैं बट यह बहुत ही basic application है तो यहाँ पर बहुत ज्यादा setting हम नहीं करते हैं हम यहाँ से apply करते हैं तो printing के लिए okay होता है और यहाँ अगर हम print कर दें हाला के printer नहीं लगा हुआ है तो print करेंगे तो आप देख पाएंगे यहाँ आपके notification एरिया पर एक printer का symbol बनके आ गया है और यहाँ पर document के लिए so कर रहा है pending दिखा रहा है तो आप देखें one note मैंने भी आपको बता है कि one note आपका print के लिए होता है प्रिव्यू अगर आइस में तुरंत आ जाता तो आप देख पा रहे है यह one note में print करके दे दिया है प्रिव्यू आगया आप देखें header area में KCI लिखा हुआ है और footer में आपका number page number 1 लिखा है आप देख पा रहे हैं जो हमने header footer में दिया हुआ था और matter है exit अगर exit किया तो इस exit मतलब होता है निकास बाहर आ जाना मतलब application से बाहर आ जाना तो exit कर देते हैं हम यहां करते हैं चाहिए हम alt plus f4 करें चाहिए exit पर आ करके click कर दें तो इस तरह से हम notepad application से बाहर आ जाएंगे तो आपने देखा कि हम notepad को open कैसे करते हैं notepad का file name extension क्या है notepad की part of window हम कैसे देखते हैं यह सारी चीजें आपने समझा तथा notepad में file menu का हम use कैसे करते हैं उसके options को हम कैसे use करते हैं उनका क्या उप योगिता है वो आपने जाना I hope आपको यह video अच्छी लगी होगी यदि वीडियो अच्छी लगी हो और आपके लिए useful हो तो वीडियो को आप like जरूर करें अपने friends के पास share करें यदि channel को अभी तक subscribe नहीं किया तो ऐसी important videos के लिए आप channel को subscribe जरूर कर लें मिलते हैं next day notepad का next video लेकर के तब तक के लिए thank you जय हिन